शिक्षार्थियों, आप सभी का स्वागत है। मैं Dr. Surendra Kumar, सहायक आचार्य, शिक्षा विद्या शाखा, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय, प्रयागराज से आज मैं उपस्थित हूँ एक विषय पर व्याख्यान के लिए। यह विषय B.Ed थर्ड सेमेस्टर पर आधारित है। B.Ed थर्ड सेमेस्टर का यह प्रश्न पत्र, जिसका कोड B.Ed.E41 है और प्रश्न पत्र का नाम है Pedagogy of Social Studies. इसका यूनिट 10, जिसमें प्रोजेक्ट मेथड के विषय में आज हम चर्चा करेंगे। तो आइए चलते हैं अपने विषय पर। विषय है प्रोजेक्ट मेथड, योजना विधि। इस योजना विधि के जन्मदाता डब्ल्यू एच किलपैट्रिक हैं। अगर इसके संप्रत्यय की बात करें तो यह एक पूर्व नियोजित शैक्षिक क्रिया है जो बालकों द्वारा निश्चित अवधि में पूरी की जाती है। शिक्षार्थियों, इसमें छात्रों की क्रियाशीलता को महत्व दिया जाता है। इसमें शिक्षक परिस्थितियों के निर्माणकर्ता के रूप में तथा मार्गदर्शक के रूप में होता है। इसमें शिक्षक का स्थान प्रमुख न होकर गौण होता है, जबकि शिक्षार्थियों का स्थान प्रमुख होता है। इसलिए इसे शिक्षार्थी केंद्रित विधि भी कहा जाता है। अगर हम इसके संप्रत्यय की बात करें तो डब्ल्यू एच किलपैट्रिक की परिभाषा के अनुसार यह स्पष्ट होता है कि यह प्रयोजना पूरे मन से किया जाने वाला स्वदेश कार्य है जो सामाजिक वातावरण में संपन्न किया जाता है। यानी whole hearted purposeful activity proceeding in a social environment और more briefly in the unit element of such activity the hearty purposeful act. यानी यह वास्तविक परिस्थिति में संपन्न किया जाता है। ये क्योंकि शिक्षार्थी की समस्या होती है, शिक्षार्थी अपने मन से समस्या का चयन करता है और शिक्षार्थी के वास्तविक जीवन या उसके सामाजिक जीवन से समस्या का चयन करता है, इसलिए इसको हम वास्तविक परिस्थितियों में हल करते हैं और इसलिए यह कहा जाता है कि यह सामाजिक वातावरण में संपन्न किया जाने वाला कार्य है। इसके द्वारा छात्रों को आर्थिक एवं सामाजिक जीवन की वास्तविक परिस्थितियों एवं समस्याओं से सफलतापूर्वक अवगत कराया जा सकता है। छात्र परस्पर सहयोगी व स्वप्रयत्न एवं सूझ से कार्य करते हैं। इसमें सहयोग, सहकारिता, सहानुभूति, प्रेम एवं मौलिक चिंतन आदि गुणों का विकास किया जा सकता है।
अगर हम इसके प्रकार की बात करें तो यह दो आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है। एक है छात्रों की संख्या के आधार पर और दूसरा है कार्यों के आधार पर। छात्रों की संख्या के आधार पर इसको दो वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है, जिसमें से एक है वैयक्तिक या व्यक्तिगत या इंडिविजुअल और दूसरा है सामूहिक यानी कलेक्टिव। वैयक्तिक यानी जब छात्र व्यक्तिगत रूप से किसी समस्या का चयन करता है और उस पर अकेले कार्य करना चाहता है तो उसे वैयक्तिक योजना कहते हैं। और सामूहिक कुछ समस्याएं ऐसी होती हैं, कुछ प्रकरण ऐसे होते हैं, कुछ विषय ऐसे होते हैं जिस पर अकेले ना कार्य करके सामूहिक रूप से आठ या दस विद्यार्थी मिलकर उस पर योजनाबद्ध तरीके से कार्य करते हैं तो उसे हम सामूहिक योजना कहते हैं। अब अगर हम कार्यों के आधार पर देखें तो कार्यों के आधार पर इसको चार प्रकार में वर्णित किया जा सकता है, चार भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है, जिसमें से एक है सृजनात्मक योजना यानी क्रिएटिव प्रोजेक्ट। अगर हम क्रिएटिव प्रोजेक्ट की बात करें, अगर इसको एक उदाहरण के माध्यम से समझने का प्रयास करें तो एक उदाहरण होगा जैसे बहुउद्देशीय योजना को मॉडल का रूप देना। इसमें छात्रों के अंदर सृजनात्मकता का गुण विकसित किया जा सकता है। जैसे जब वह बहुउद्देशीय योजना को मॉडल के रूप में प्रस्तुत करेंगे तो निश्चित तौर पर उनमें सृजनात्मकता का विकास होगा। और दूसरा है सौंदर्यात्मक, एलिजेंटली, यानी जिससे उनके अंदर सौंदर्य बोध विकसित हो। सौंदर्य बोध विकसित करने के लिए इस तरह के योजना कार्य कराए जा सकते हैं। जैसे अगर हम उदाहरण के माध्यम से समझें तो यह उदाहरण इसका हो सकता है कि धरातलीय सुंदरता का अध्ययन करना। जब धरातलीय सुंदरता का अध्ययन योजनाबद्ध तरीके से करेंगे, योजना बनाकर करेंगे, तो निश्चित तौर पर उसमें इतने कार्य हैं, इतने स्थलों का उनको भ्रमण करना पड़ेगा, इतने स्थलों का उनको निरीक्षण करना पड़ेगा कि निश्चित तौर पर उनके अंदर सौंदर्यात्मक बोध का विकास होगा। और नेक्स्ट है समस्यात्मक, प्रॉब्लमेटिक। समस्यात्मक प्रकार के जो प्रोजेक्ट हैं उससे हम उनके अंदर समस्या हल करने की क्षमता का विकास करते हैं। कितनी भी प्रकार की, किसी भी प्रकार की उनके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्याएं आएँ, चाहे वो सामाजिक जीवन से संबंधित हो, चाहे वो आर्थिक जीवन से संबंधित हो, उन समस्याओं को वह समाधान सरलतापूर्वक कर सकें। अगर हम इसको उदाहरण के माध्यम से समझें तो ये एक प्रोजेक्ट हो सकता है कि मुंबई एक अच्छा बंदरगाह क्यों। लास्ट है कौशलात्मक, स्किलफुलनेस, उनके अंदर दक्षता का विकास करना, उनके अंदर कुशलता का विकास करना। छात्र जब इस तरह की प्रोजेक्ट कार्य लेकर करते हैं तो निश्चित तौर पर उनके अंदर कुशलता या कौशलात्मकता का विकास होता है। इसके उदाहरण हो सकते हैं आरेख, चित्र, चार्ट इत्यादि बनवाना। तो इस तरह से हम देखते हैं कि अगर छात्रों की संख्या के आधार पर देखें तो वैयक्तिक, सामूहिक और कार्यों के आधार पर देखें तो ये चार प्रकार के सृजनात्मक, सौंदर्यात्मक, समस्यात्मक एवं कौशलात्मक प्रकार के योजना का निर्माण करते हैं। इसके आधार पर हम विद्यार्थियों को अध्ययन अध्यापन में संलग्न करके उनके विषय वस्तुओं को सिखाने का, समझाने का प्रयास करते हैं। अब अगर हम बात करें कि कैसे प्रोजेक्ट मेथड कार्य करेगा, तो प्रोजेक्ट मेथड पर कार्य करने के लिए अनेक सोपानों का अनुसरण करना पड़ता है, या यूँ कह सकते हैं कि योजना विधि के अनेक सोपान हैं। प्रायः सात प्रकार के सोपानों का अनुसरण किया जाता है, जिसमें से एक है परिस्थिति उत्पन्न करना, क्रिएशन ऑफ the situation. यानी प्रोजेक्ट करने के लिए, योजना बनाने के लिए कोई एक विषय वस्तु होनी चाहिए और वह विषय वस्तु विद्यार्थी के वास्तविक जीवन से संबंधित होना चाहिए, क्योंकि अगर समस्या या विषय या प्रकरण विद्यार्थी के वास्तविक जीवन से संबंधित नहीं होगा तो विद्यार्थी उस पर तन्मयतापूर्वक कार्य नहीं कर पाएगा, उसके रास्ते में अनेक बाधाएं उत्पन्न होंगी, वह अपने उद्देश्यों को प्राप्त नहीं कर पाएगा। इसमें शिक्षक का स्थान गौण होता है। शिक्षक केवल परिस्थिति उत्पन्न करेगा, वह इस ऐसी परिस्थिति उत्पन्न करेगा जिससे छात्रों में किसी प्रकरण, किसी विषय, किसी समस्या के प्रति रुचि उत्पन्न हो, और जब विद्यार्थी के अंदर रुचि उत्पन्न होगा तो वह खुद समस्या का चयन कर लेगा। इसलिए नेक्स्ट स्टेप जो है योजना का चयन, सिलेक्शन ऑफ द प्रोजेक्ट, यानी यह जो सिलेक्शन ऑफ द प्रोजेक्ट है, यानी योजना का चयन है, वह विद्यार्थियों के द्वारा चुनी जानी चाहिए। शिक्षक जो परिस्थिति उत्पन्न करेगा उसमें छात्रों की रुचि उत्पन्न करेगा, उसी के आधार पर बालकों के द्वारा योजना चुनी जाएगी। शिक्षक उपयुक्त राय देकर सहायता कर सकता है। मान लीजिए कई योजनाएं हैं, कई समस्याएं हैं, कई प्रकरण हैं, तो उसमें शिक्षक राय दे सकता है इस समय या वर्तमान समय में कौन सा जो प्रकरण है वह ज़्यादा उपयुक्त होगा योजना बनाने के लिए। तीसरा है उद्देश्य निरूपण। जब हम योजना का चयन कर लेते हैं तो उसका पर्पसिंग करना पड़ता है, यानी उसका उद्देश्य निर्धारित करना पड़ता है, किस उद्देश्य के लिए हम अमुक योजना का चयन कर रहे हैं या अमुक प्रोजेक्ट का चयन कर रहे हैं। उसी उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए विद्यार्थी चाहे इंडिविजुअल या व्यक्तिगत रूप में या सामूहिक, सामूहिक रूप में समस्या पर अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट है योजना पूर्ण करने का कार्यक्रम, प्लान ऑफ द प्रोजेक्ट. परिस्थिति उत्पन्न करने के उपरांत योजना का चयन किया गया और योजना के चयन करने के उपरांत उद्देश्य निर्धारित किए गए और अब उस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए योजना के लिए कार्यक्रम बनाया जाएगा कि कैसे कैसे योजना पर हम कार्य करेंगे। अगर व्यक्तिगत प्रकार की, वैयक्तिक प्रकार की योजना है तो विद्यार्थी स्वयं निर्धारित करेगा कि वह कितने समय में उसका प्रस्तावना पार्ट पूरा करेगा, कितने समय में वह डाटा कलेक्शन के लिए उपकरण का निर्माण करेगा, कितने समय में वह डेटा कलेक्शन करने जाएगा, कितने समय में उन डेटा का विश्लेषण करेगा और कितने समय में फिर उन डेटा के आधार पर एनालिसिस करके उसका रिपोर्टिंग करेगा। अगर यह सामूहिक प्रकार की योजना होगी तो उसमें कई दल बनाए जा सकते हैं, कई टीम बनाई जा सकती है, जिसमें छः से लेकर आठ विद्यार्थी तक मिलकर उस योजना को पूर्ण करेंगे। जिसमें एक टीम हो सकती है सर्वेक्षण दल, सर्वे टीम, दूसरा हो सकता है तथ्य संकलन दल, डेटा कलेक्शन टीम, तीसरा हो सकता है विश्लेषण दल यानी एनालिसिस टीम, और चौथा हो सकता है तथ्यों का रेखांकन दल यानी डायग्राम प्रिपरेशन टीम। तो इस तरह से सर्वेक्षण दल सर्वे करेगा कि किसके आधार पर हमको डेटा कलेक्शन करना है, उसी के अनुसार उपकरण का निर्माण किया जाएगा, जिससे फील्ड में जाकर डेटा कलेक्शन किया जाएगा। और दूसरा जो तथ्य संकलन दल होगा, जो बनाया गया उपकरण है, सर्वे टीम के बाद सर्वे टीम के द्वारा सर्वे करने के उपरांत जो टूल का निर्माण किया जाएगा उसको लेकर तथ्य संकलन दल डेटा कलेक्शन करने जाएगा और डेटा कलेक्शन दल जब डेटा कलेक्शन करके लाएगा तो विश्लेषण दल उसका सांख्यिकीय विश्लेषण करेगा और सांख्यिकीय विश्लेषण के उपरांत तथ्यों का जो रेखांकन दल है वह उसको रेखांकित करेगा, वह उसको लिखेगा, वह उसको एक फाइल का रूप देगा। तो इस तरह से हमने देखा कि योजना पूर्ण करने का कार्यक्रम बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, जिसको बहुत ही सावधानी पूर्वक बनाना चाहिए। नेक्स्ट है योजना का क्रियान्वयन, एग्जीक्यूटिंग द प्लान, यानी जो योजना हमने ऊपर बनाया है, चाहे दल बनाया है, चाहे व्यक्तिगत प्रकार की योजना मानकर उसके लिए योजना हमने बनाया है, उसका हम यहाँ पर एग्जीक्यूट करेंगे, उसको लागू करेंगे। यानी प्रत्येक दल अपने अपने योजना के अनुसार, अपने अपने कार्य के अनुसार, अपने अपने उद्देश्य के अनुसार अपने कार्य को परिणित करेगा, शिक्षक मार्गदर्शन करता रहेगा। नेक्स्ट है निर्णय अथवा मूल्यांकन करना, जजिंग एंड इवैल्यूएशन, यानी जो हमने योजना कार्य किया है, जो उसका हमने एनालिसिस किया है, उसके आधार पर हम एनालिसिस करेंगे, निर्णय करेंगे, जज करेंगे कि हमारी योजना कितना सफल हुई। इसके कुछ बिंदु हैं जिसके आधार पर हम निर्णय और मूल्यांकन करेंगे, जिसमें से एक है कार्य का रूप। कार्य का रूप हमारा कैसा रहा, किस स्तर का रहा, कितना अच्छा रहा। दूसरा है कार्य का परिणाम, हमारे कार्य का परिणाम क्या रहा, क्या हमारे उद्देश्यों की पूर्ति करता है, हमने जितने उद्देश्यों का निर्माण किया है उन उद्देश्यों के आधार पर यह हमारे जो प्रोजेक्ट कार्य है, जो इसका निष्कर्ष है, कैसा रहा। कार्य का संपादन, यानी जितने टीम हमने बनाया है उनका वर्क परफॉर्मेंस कैसा रहा है, प्रत्येक टीम ने अपने कार्य के प्रति कितनी ईमानदारी, कितनी जवाबदेही दिखाई है। और लास्ट है क्या कमी रह गई। इस आधार पर भी हम मूल्यांकन करते हैं कि क्या कमी रह गई, ताकि अगर कोई कमी रह गई है तो अगली जब हम योजना बनाएं तो उन कमियों को हम दूर कर सकें। और अंत में आता है कार्य का लेखा यानी रिपोर्टिंग, रिकॉर्डिंग। जो हमने उपर्युक्त सारे कार्य किए हैं उन कार्यों का एक लेखा जोखा हम रखते हैं, रिकॉर्डिंग रखते हैं, एक फाइल बनाकर रखते हैं, ताकि भविष्य में कहीं भी उसके आधार पर जो कार्य किए जाने हैं उसका हम एक रेफरेंस ले सकें या उसको हम लागू कर सकें। ये तो हुआ योजना विधि के सोपान। इन सातों सोपानों का अनुसरण करते हुए हम योजना विधि के माध्यम से किसी भी प्रकरण का अध्ययन विद्यार्थियों को कराते हैं। अब नेक्स्ट है, हर विधि के अनुसार इस विधि की कुछ मेरिट हैं, इस विधि के कुछ गुण हैं जो इस प्रकार हैं। जैसे अधिगम का मनोवैज्ञानिक सिद्धांत तत्परता का नियम लागू होता है, क्योंकि प्रोजेक्ट कार्य में भी तत्परतापूर्वक लगे रहते हैं विद्यार्थी तो उनको सीखने का ज़्यादा अवसर मिलता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि इसमें भी तत्परता का नियम लागू होता है। नेक्स्ट है, अभ्यास एवं प्रभाव का नियम लागू रहता है। अभ्यास करते रहने से विद्यार्थियों के सीखने की क्षमता का विकास होता है और अभ्यास का प्रभाव भी उनके सीखने पर पड़ता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि अभ्यास एवं प्रभाव का नियम भी इसमें लागू रहता है और यह मानसिक विकास में सहायक है। निश्चित तौर पर विद्यार्थी संलग्न रहकर, क्योंकि उनकी अपनी समस्या होती है, वो सामाजिक वातावरण में वास्तविक परिस्थितियों में समस्या का समाधान करते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि यह उनके मानसिक विकास में सहायक होता है। और नेक्स्ट है, स्वयं क्रिया एवं स्वाध्याय पर बल देती है। विद्यार्थियों को योजना बनाकर कार्य करने में स्वाध्याय की भी आवश्यकता पड़ती है। स्वमोटिवेशन उनको मिलता है। जब तक वो अध्ययन नहीं करेंगे, उनको जानकारी नहीं होगी, तो वह स्वयं क्रिया नहीं कर सकते हैं। हमेशा वह दूसरे के ऊपर डिपेंड रहेंगे, अपने टीचर के ऊपर डिपेंड रहेंगे, हमेशा टीचर से बातचीत करते रहेंगे, पूछते रहेंगे। यद्यपि यहाँ टीचर का रोल है, टीचर एक निर्देशक के रूप में कार्य करता है, लेकिन विद्यार्थी योजना विधि के माध्यम से जब अध्ययन करता है तो वह स्वयं क्रिया करता है और स्वयं क्रिया करने के लिए प्रेरित होता है और उसे और अध्ययन करने की आवश्यकता होती है, वह स्व अध्ययन के लिए भी प्रेरित होता है। इसलिए हम कह सकते हैं यह स्वयं क्रिया एवं स्वाध्याय पर बल देती है। नेक्स्ट है, सामाजिक वातावरण में कार्य करने का अवसर मिलता है, क्योंकि जो समस्या होती है विद्यार्थी की होती है, विद्यार्थी के द्वारा चयनित किया गया होता है। विद्यार्थी सामाजिक प्राणी है, समाज में रहता है, उसकी समस्या का हल समाज में मिलता है। उसकी आर्थिक समस्याएं भी हो सकती हैं, आर्थिक समस्याएं भी उसको समाज से ही हल प्राप्त हो सकती हैं। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि उसको सामाजिक वातावरण में कार्य करने का अवसर मिलता है। और नेक्स्ट है, अनुशासन की समस्या का हल होता है। विद्यार्थी इसमें लगातार अभी इसके डिमेरिट में देखेंगे, क्योंकि एक समय में, एक वर्ष में कई प्रकार की योजनाएँ नहीं की जा सकती हैं, इसलिए विद्यार्थियों को ज़्यादा समय नहीं मिलता है कि वह अनुशासनहीनता कर सकें। वह हमेशा अपने कार्य में लगे रहते हैं, इसलिए अनुशासनहीनता करने का उनको समय ही नहीं मिल पाता है। और अच्छे विद्यार्थी की तरह वो, अनुशासित विद्यार्थी की तरह वो अपने कार्य को करते रहते हैं, अपनी समस्याओं का समाधान प्राप्त करते हैं, अपने प्रोजेक्ट वर्क को, अपने योजना को कार्य रूप में परिणित करते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं अनुशासन की समस्या का हल होता है। नेक्स्ट है, यह विधि व्यवहारिक है। व्यवहारिक इसलिए है क्योंकि सामाजिक वातावरण में संपन्न किया जाता है। व्यवहारिक इसलिए है क्योंकि उनकी व्यवहारिक समस्याएँ होती हैं। व्यवहारिक इसलिए है क्योंकि उनकी समस्याएँ सामाजिक वातावरण में हल की जा सकती हैं और इसमें सभी को समान महत्व दिया जा सकता है। नेक्स्ट है, स्वाध्याय एवं आत्मनिर्भरता के गुणों का विकास होता है। ऊपर हम वर्णन कर चुके हैं कि यह स्वयं क्रिया एवं स्वाध्याय पर बल देती है और जब स्वाध्याय करते हैं, स्वाध्याय करने से उनको आत्मनिर्भरता होती है, यानी कि वह अन्य दूसरों के ऊपर डिपेंड नहीं रहेंगे। जो उन्हें आवश्यकता होगी सेल्फ मोटिवेट होकर, स्वयं प्रेरित होकर वह स्वाध्याय करते हैं, जिससे उनके अंदर पढ़ाई के प्रति आत्मनिर्भरता के गुणों का विकास होता है। और लास्ट है, यह लोकतंत्रात्मक है। लोकतंत्रात्मक इसलिए है क्योंकि इसमें सबको समान महत्व दिया जाता है। शिक्षक सबको समान महत्व देता है। समस्या चयन के समय सबको समान महत्व देता है। हर विद्यार्थी अपनी समस्या को खुलकर रख सकता है, विषय को खुलकर रख सकता है। विषय चयनित करने के लिए हर विद्यार्थी स्वतंत्र है और जब सामूहिक प्रकार की योजना का निर्माण करते हैं तो उसमें सभी विद्यार्थियों को समान महत्व प्राप्त होता है। इसलिए हम कहते, कह सकते हैं कि यह लोकतंत्रात्मक है। नेक्स्ट, हर शिक्षण विधि की तरह से इसके भी कुछ सीमाएँ हैं, इसके भी कुछ डिमेरिट हैं, दोष हैं, जो इस प्रकार हैं। जैसे अमितव्ययी या खर्चीली। यह अमितव्ययी या खर्चीली है ऐसा माना जाता है क्योंकि योजना विधि के माध्यम से अध्ययन कराने पर अनेक प्रकार के पुस्तकों की आवश्यकता होती है, अनेक अन्य सामग्रियों की आवश्यकता होती है, अनेक स्टेशनरीज की आवश्यकता होगी, समय अधिक लगता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि विद्यार्थियों की दृष्टि से यह अमितव्ययी है या खर्चीली है। अमितव्ययी समय की दृष्टि से है, इसमें समय ज़्यादा लगता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि समय के दृष्टि से यह अमितव्ययी है।
और खर्चीली इसलिए कि इसको कार्य करने में कम से कम एक वर्ष में दो योजनाएँ हम करा सकते हैं, तो उसमें भी समय और धन का खर्च होता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि खर्चीली और अमितव्ययी है। नेक्स्ट है, जैसा कि अभी हमने वर्णन किया कि वर्ष में एक या दो परियोजनाएँ ही संभव हैं, तो इससे ये कह सकते हैं कि जब दो ही परियोजनाएँ करेंगे तो दो ही विषय का हम अध्यापन करा सकते हैं, तो इसलिए सभी विषयों का अध्यापन भी नहीं कराया जा सकता इसके माध्यम से, तो इसलिए भी इसकी यह सीमा परिलक्षित होती है। विद्यालय के जो समय सारणी है उसके अनुसार चल पाना संभव नहीं है। नेक्स्ट है, प्रत्येक अध्यापक नहीं कर सकता है, इसके लिए भी एक्सपर्टीज़ की आवश्यकता होगी। प्रत्येक अध्यापक विषय विशेषज्ञ नहीं होता है, विषय विशेषज्ञता के अभाव में यह कार्य नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है, प्रत्येक विद्यार्थी सहभाग नहीं करते। बहुत से विद्यार्थियों को ये नीरस लग सकता है, उबाऊ लग सकता है, इसलिए प्रत्येक विद्यार्थी इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा नहीं लेते, सहभाग नहीं करते, इसलिए हमारा अध्यापन बाधित होता है। नेक्स्ट है, सभी विषयों का अध्यापन संभव नहीं। जैसा कि ऊपर हमने वर्णित किया, जब वर्ष में एक या दो ही परियोजनाएं संभव हैं, सभी विषयों का अध्यापन इससे संभव नहीं होता। जैसा कि ऊपर हमने वर्णित किया कि जब वर्ष में एक या दो ही परियोजनाएं ही संभव हैं तो सभी विषयों का अध्यापन कैसे किया जा सकता है। और नेक्स्ट है, अधिक छोटी कक्षा में वांछनीय नहीं है। छोटे बच्चों के लिए, बेसिकली जूनियर तक के बच्चों के लिए यह उपयोगी नहीं है, वांछनीय नहीं है। हाँ, हाई स्कूल के या सेकेंडरी स्कूल के बच्चे इस माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। नेक्स्ट है, विद्यालय के समय सारणी के अनुसार चल पाना संभव नहीं है, क्योंकि फिर वही बात आ जाती है कि वर्ष में एक या दो ही परियोजना या बहुत कर लेंगे, तीन कर लेंगे, किया जाना संभव है। तो विद्यालय के समय सारणी में और विषय कहाँ जाएंगे, और विषयों के लिए भी स्थान चाहिए, तो अन्य विषय छूट जाएंगे। इसलिए हम कह सकते हैं कि विद्यालय के समय सारणी के अनुसार चल पाना संभव नहीं है। इस प्रकार से हमने देखा कि योजना विधि क्या है, इसका संप्रत्यय क्या है, कितने स्तर से होकर इसको किया जा सकता है, कितने चरणों का अनुपालन करते हुए इसको किया जा सकता है और इसके माध्यम से विद्यार्थियों के लिए क्या फ़ायदे मिलते हैं, उनके लिए क्या उपयोगी है और इसकी कुछ सीमाएं भी हैं, इस पर हमने विस्तार से चर्चा किया। शिक्षार्थियों, इस प्रकार आपने देखा किस तरह से योजना विधि विद्यार्थियों के लिए उपयोगी है। आपने ध्यान से मेरे लेक्चर को सुना, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। पुनः हम नेक्स्ट टर्न पर एक नए विषय के साथ उपस्थित होंगे। धन्यवाद।